स्पोर्ट्स ड्रामा एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आप इस उम्मीद से देखते हो कि आप अपने आप को कुछ एनर्जाइज कर पाएँ, क्योंकि जनरली एक स्पोर्ट्स ड्रामा फ़िल्म बेस्ड होती है एक अंडरडॉग पर, जो कि फ़िल्म में बाद में कुछ करिश्मा करके दिखाते हैं। पर अगर वो करिश्मा ना दिखा सकें तो फुटबॉल की जमात में समझिए हो गया सेल्फ गोल। मेरा नाम है अंकुश और आज मैं अपने चैनल BollyFryday पे आपको बताता हूँ 2019 में रिलीज़ हुई फ़िल्म Penalty के बारे में। यह फ़िल्म आप देख सकते हैं Netflix पर और इसका दो घंटे का रन टाइम है। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर लें। अगर आप स्पोर्ट्स की दुनिया से वाकिफ़ हैं तो आपको पता होगा स्पोर्ट्स और रेसिज्म का चोली दामन का साथ है। ये भी फ़िल्म इंडस्ट्री के नेपोटिज्म और फेवरेटिज्म जैसे शैतानों से भरी हुई है और इसका खामियाजा भुगतना पड़ता है खुद खेल को। इस मूवी को बनाया है शुभम सिंह ने और मुझे लगता है या तो उनके पास बजट की बहुत कमी थी या उन्होंने ये ठान लिया था कि मैं एमेच्योर्स के साथ ही फ़िल्म बनाऊँगा, क्योंकि कास्टिंग डायरेक्टर से एडिटर तक, राइटर से सिनेमेटोग्राफर तक सबका काम काफ़ी एमेच्योरिश लगता है। इस मूवी का दिल है फुटबॉल और फुटबॉल की जमकर तौहीन की गई है। कम से कम उन एक्टर्स को जिन्होंने लीड में काम किया है, कम से कम उनको तो फुटबॉल खेलना सिखा देना चाहिए था। सब्जेक्ट अच्छा चूज़ किया गया था, लेकिन मूवी सिर्फ़ अच्छी नीयत से भी अच्छी नहीं बन सकती। अच्छी मूवी बनाने के लिए चाहिए प्रोफेशनलिज्म और एक्सपीरियंस, जो इसमें पूरी तरह से मिसिंग था। इस फ़िल्म में नॉर्थ ईस्टर्न कम्युनिटी के साथ होने वाले रेसिज्म को दिखाया गया है, बट लोगों को जगाने के लिए इस सब्जेक्ट के थप्पड़ की जो गूंज होनी चाहिए वो पूरी तरह से मिसिंग थी। मेनन, शशांक अरोड़ा और मनजोत सिंह ने अपने एक्सपीरियंस से इस मैच को काफ़ी संभालने की कोशिश करी, पर अगर टीम को एक मिनट में तीन गोल करने हों तो रोनाल्डो भी क्या कर सकता है। अगर आप भी मेरी तरह स्पोर्ट्स ड्रामा के शौकीन हैं तो ये फिल्म आपको बहुत ही डिसअपॉइंट करेगी। इस फिल्म की एक खास बात है कि इस फिल्म के डायरेक्टर ने या प्रोड्यूसर ने दो मणिपुरी कलाकारों को काम करने का मौका दिया, जो कि एक अपने आप में नेपोटिज्म के मुंह पे थप्पड़ है। पर डायरेक्टर साहब ऑडियंस का लीड कैरेक्टर के साथ एक कनेक्ट बनाने में टोटली असफल रहे हैं। मैं बस यही कहूँगा कि अगर आपके पास दो घंटे हैं तो इसे वेस्ट मत कीजिएगा। कहते हैं अंत भला तो सब भला, पर क्लाइमेक्स की ऐसी बजाई है कि आपको लगेगा कि आप फुटबॉल रेफरी बनकर सबको रेड कार्ड दे दें। फ़िल्म के एक गाने के बोल डायरेक्टर साहब के लिए बिल्कुल फिट बैठते हैं, तेरे दिल में क्या है ये तू ही जाने, अनजान मत बन। मतलब डायरेक्टर के दिल में क्या है ये वो खुद ही जानता है और ऑडियंस को बिल्कुल नहीं बता पाया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक कमेंट सेक्शन में कोई कमेंट करना चाहे तो कमेंट कर सकते हैं और please subscribe my channel. Bye bye.